Axis की एक ऐसी स्कीम जिसमें इन्वेस्ट करने पर हम अपने लिए 3.18 करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। जी हां, वो भी सिर्फ 500 रुपए की मंथली SIP के थ्रू इन्वेस्ट करके। कौन सी है ये स्कीम, इसमें निवेश कैसे करना है, कैसे मिलेगा 3.18 करोड़ रुपए तक का फंड, सब जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, आप देख रहे हैं MoneyManch. दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं एक बिल्कुल नई इन्वेस्टमेंट जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे Axis mutual fund की एक शानदार स्कीम के बारे में, जहां हम SIP के थ्रू हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं Axis mutual fund की इस स्कीम के बारे में और उसके बाद हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कि कैसे आप 500 रुपए की मंथली SIP start करके 3.18 करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल MoneyManch को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। इस स्कीम का नाम है Axis small cap fund direct plan. जैसा कि नाम से ही पता चल जाता है, यह एक स्मॉल कैप फंड है जो स्मॉल कैप वाली कंपनियों में पैसे इन्वेस्ट करता है। जब से यह स्कीम स्टार्ट हुई है, यानी जनवरी 2013 से लेकर अब तक इस स्कीम ने काफी अच्छे रिटर्न दिए हैं। इसलिए अगर आप हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म में एक बड़ा फंड तैयार करने के बारे में सोच रहे हैं तो यह स्कीम आपके लिए एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो सकती है। लेकिन दोस्तों, स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड्स में रिस्क बहुत ज्यादा होता है, इसलिए इन फंड्स में आपको अपनी रिस्क प्रोफाइल देखकर ही निवेश करना चाहिए। अगर हम इस स्कीम के रिटर्न की बात करें तो इस स्कीम का ऑल टाइम एनुअल रिटर्न 24.12% का है और पिछले 5 साल का CAGR return 19.26% का है। अगर हम पिछले 3 साल का रिटर्न देखें तो पिछले 3 साल में स्कीम ने 29.31% का रिटर्न दिया है और पिछले 1 साल का इसका रिटर्न 21.33% है। इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप SIP के जरिए 500 रुपये और लमसम 5000 रुपये कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहें उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस फंड का NAV अभी 65 रुपये 31 पैसे चल रहा है। इस स्कीम का फंड साइज है 9,261 करोड़ रुपए का, यानी इतने पैसे लोगों ने इस फंड में इन्वेस्ट किए हुए हैं। इसका एक्सपेंस रेशियो है 0.35% का। आगे इस वीडियो में हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में 500 रुपये महीना से SIP start करते हैं तो यह स्कीम आपको कितने साल में कितने रुपए दे सकती है। यहाँ पर हमने रिटर्न माना है 24% का, जो कि स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न है। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी चाहिए कि म्यूचुअल फंड में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं होती है। यहाँ पर हम 24% का रिटर्न सिर्फ कैलकुलेशन के लिए मान कर चल रहे हैं और आने वाले टाइम में यह 24% से कम या ज्यादा हो सकता है। अगर आप इस SIP को 5 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 24% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा 28,166 रुपए का। 30,000 रुपए आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी 5 साल के बाद वो 58,166 रुपए की होगी।
अगर आप इस SIP को 10 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 24% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा 1,89,012 रुपए का। 60,000 रुपए आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी 10 साल के बाद वो 2,49,012 रुपए की होगी। अगर आप इस SIP को 15 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 24% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा 7,85,181 रुपए का। 90,000 रुपए आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी 15 साल के बाद वो 8,75,181 रुपए की होगी। अगर आप इस SIP को 20 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 24% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा 28,09,663 रुपए का। 1,20,000 रुपए आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी 20 साल के बाद वो 29,29,663 रुपए की होगी। अगर आप इस SIP को 25 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 24% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा 95,20,480 रुपए का। 1,50,000 रुपए आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी 25 साल के बाद वो 96,70,480 रुपए की होगी। अगर आप इस SIP को 30 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 24% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा 3.16 करोड़ रुपए का। 1,80,000 रुपए आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी 30 साल के बाद वो 3.18 करोड़ रुपए की होगी। इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर 500 रुपए महीना से SIP start करके 30 साल में 1,80,000 रुपए जमा करके 3.18 करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, म्यूचुअल फंड में निवेश करने के 3 तरीके होते हैं। पहला, फंड कंपनी की वेबसाइट से, दूसरा ब्रोकर के थ्रू और तीसरा घर बैठे मोबाइल ऐप के द्वारा। अगर आप मोबाइल ऐप के जरिए निवेश करना चाहते हैं तो अपस्टॉक का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन करके डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।